आज हम बनाएँगे masala cornflakes chivda. Tea time snacks है, बहुत ही इजी recipe है, बहुत चटपटा बनता है, इसे आप कई महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। मार्केट में ये cornflakes chivda बहुत महँगा मिलता है, आप घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं।
Hello friends, welcome to my kitchen. Teenakitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले हमें चाहिए मकई पोहा। मैंने यहाँ 250 ग्राम मकई पोहा लिया है। गैस पर मैंने यहाँ कढ़ाई रखी है, तेल गरम कर लिया है। गरम तेल में हमें मकई पोहा को डाल के फ्राई करके निकालना है। इसे फ्राई करने के लिए तेल हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए, नहीं तो ये अच्छे से फूलेंगे नहीं, थोड़े कच्चे रह जाएँगे, कड़क रह जाएँगे। इसलिए तेल गर्म हो उसके बाद ही इसमें डालें। अब इसमें डालेंगे हम पीनट, सिंगदाना। एक कप मैंने यहाँ सिंगदाना लिया है। सिंगदाना को भी हम अच्छे से फ्राई करके निकाल लेंगे। इसे हम चलाते हुए अच्छे से फ्राई करना है। ये देखिए, सिंगदाना भी हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है। सिंगदाना की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। सिंगदाना निकालने के बाद अब इसमें थोड़े डालेंगे हम कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता भी मैंने यहाँ 25 से 30 लिए हैं। कड़ी पत्ता का फ्लेवर अच्छा आता है और जल्दी ही फ्राई हो जाते हैं। कड़ी पत्ता का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, ये ज़रूर डालिए। कड़ी पत्ता फ्राई करके निकालने के बाद इसे हमें चूर देना है। इसे हम इस तरह से तोड़ देंगे, मिक्स कर देंगे। साबुत कड़ी पत्ता बच्चे मुंह में से निकाल देते हैं, खाते नहीं हैं, साइड में निकाल देते हैं, लेकिन कड़ी पत्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छे रहते हैं कड़ी पत्ता, इसलिए मैंने यहाँ चूर दिया है। अब मसाला रेडी करेंगे। एक बाउल में मैंने यहाँ एक चम्मच डाल लिया अमचूर पाउडर, एक चम्मच डाल लिया है शुगर पाउडर, चीनी का पाउडर, खट्टा मीठा टेस्ट देने के लिए। एक चम्मच डाला है कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर, हल्का रेड कलर देने के लिए, इससे कलर अच्छा आता है। और स्पाइसी के लिए डाला है आधा चम्मच रेड चिल्ली पाउडर। और टेस्ट के अनुसार डालेंगे हम इसमें नमक। नमक हम स्वादानुसार डालेंगे और मसाले को हमें अच्छे से मिक्स करना है। मसाले की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं। पोहे को मैंने यहाँ एक बड़े बर्तन में डाल लिया है ताकि जो मसाला हम मिक्स करेंगे इजीली मिक्स हो जाए। मैंने यहाँ बहुत बड़े बर्तन में डाल लिया है, इसमें इजीली मिक्स हो जाएगा। जो पूरा मसाला हमने रेडी किया है पूरा का पूरा हम इसमें डाल देंगे। पूरा मसाला डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए कितना इजी मिक्स हो रहा है। छोटे बर्तन में मिक्स करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ये देखिए हमारा cornflakes मसाला chivda बनकर रेडी हो गया है। Tea time snacks. अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कर लें न्यू मोर रेसिपीज के लिए। हम जल्द एक न्यू recipe के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।